नमस्कार बहुत स्वागत है आपका इस्पेशल रिपोर्ट में मैं हो रिनू नेतन्याहों को इरान से एक बहुत बड़ा जटका लगा है इरान में रहने वाले यहूदी अब इसराइल से लड़ने को तयार हैं दुनिया में बहुत कम लोग जानते होंगे कि इसराइल के आबादी इरान में रहती है और यहां एक यहूदी सांसत भी है अब इरान की इसी यहूदी सांसत ने इसराइल के प्रधान मंतरी नेतन्याहों को धंकी दी है और कहा है कि अगर इरान पर हमला करने की कोशिश की तो इसराइल का वजूद ही मिटे जाएगा इसराइल को मिचा देगा इरान का यहूदी लड़ा का 1 अक्टूबर 2024 को 2000 बलिस्टिक मिसाइलों से हमला करने वाला इरान क्या इसराइल पर फिर भैंकर हमले करने जा रहा है ऐसे दावे क्यों किये जा रहे हैं कि इरान के समर्थन में यहूदीयों का एक वर्ग इसराइल का वजूद मिटानी की तैयारी में जूट गया है क्या वाकई इरान के सुप्रेम लिडर अली खामनई के पास यहूदी ब्रिगेड है जो इसराइल का वजूद मिटा सकती है यह दावे और कयास इसलिए लगाए जा रहे हैं क्योंकि इरान में एक यहूदी सांसद ने ऐसा बयान दिया है जिसने प्रधान मंतरी नेतनियाहू के साथ साथ रक्षा मंतरी योग गैलन्ट और इसराइल के टॉप कमांडों के होश उड़ा दिये हैं इरान के इस इहूदी सांसद का नाम हुमायू सामेह या नजफाबादी है जिसने प्रेस ट्रीवी पर बहुत बड़ा दावा कर दिया है खाम नई की यहूदी ब्रिगेड नेतनियाहू से लेगी बदला एरान मेगज चांसद हमायू सामेह या नजबाबादी ने एजराईली परदान मंत्री वेन्यामेन नेतनियाहू को धमकी देते हुए कहा है एक अक्टूबर को मिसाईल हमले के जबाब में अगर एश्रिया देश एरान पर इसराइल हमला करता है तो ये नेतनियाहुद सरकार के मुर्खता साबित करने वाला क्दम साबित होगा इस वक्त इसराइल को दो तरफ से चुनोती मिल रहें एक तरफ से हिजबुल्ला लगातार नौर्थ इसराइल में हमला कररा है और दूसरी तरफ इरान इसराइल पर एक बड़े हमले की तैयारी कररा है समझा यही जा रहा है कि वो हमला एक अक्तूबर से बहुत ही ज्ञादा बयानक होगा कई लोगों के दिमाग में सवाल कौद रहा होगा कि एरान में यहुदी कहां से आ गये हैं और यहुदियों के कट्टर दुश्मन माने जाने वाले इरान का साथ यहुदी क्यों देंगी हम आपको एक चौकाने वाला आकड़ा दिखाते हैं जो साबित करता है कि एरान में मौझूद यहुदी पूरी तरह से एरान के सुप्रेमिलिटर अलिख खामनेई के वफादार हैं वो जितनी महबत अलिख खामनेई से करते हैं उससे कहीं जादा नफरत एरान के यहुदी नेतनियाहू और इसराईल से करते हैं जरा देखिए इस वक्त इरान में कितने यहुदी रह रहे हैं साल 2022 में जारी हुए आंकडों के मताबिक इरान में इस वक्त 9200 से ज़्यादा यहुदी रहते हैं पश्मी अश्या में इसराइल के बाद सबसे ज़्यादा यहुदी इरान में ही रहते हैं 1948 तक एरान में एक लाक यहुदी रहा करते थे ल pię quiet में बदले हालातों की वजह से अब एरान में 9200 यहुदी बचे हैं एरान में रहने वाले यहुदियों को एरान का वफादार माना जाते है इसलिए इरान के यहुदी सांसद हुमाईू सामेह याह नजफाबादी दावा कर रहे ही कि इरान को इसराइल नहीं हरा पाएगा इरान का खुर्रम चैनेंज जी हाँ इरान की चौथी पेड़ी के खुर्रम शेहर मिसाइल के आने के बाद से ही इरान का कॉंट्विडन्स हाई है इरान की हाइपरसोनिक मिसाइल की ताकत भी जोड़ है जिसके आगे कभी कभी आयरेड डोम भी नाकाम हो जाता है खामनेई का खर्रम चैलेंज इरान को हराने वाला पैदा नहीं हुआ एक अक्टूबर को इसराइल पर मिसालों की बारिश करने वाले खामनेई भी अब आर पार की जंग करने को आमादा हो चुके हैं मिडलिस्ट के दावों के मताबिक इरान को लग रहा है कि अगर इसराइल पर जल्दी ही दोबारा अचैक नहीं किया तो इसराइल इरानी सेना के टॉप कमांडर और नेताओं को भी उसी तरह से टारगेट किलिक कर सकता है जैसे हमास और हिजबुल्ला के धाकड नेताओं और कमांडरो को मारा गया है इसलिए ईरान ने अपनी मिसाइल ताकत के डम पर इसराइल पर भैंकर हमले की तैयारी पूरी कर ली है खास तोर से हाइपरसोनिक मिसाइलों से एरान इसराइल पर कभी भी दोबारा हमला कर सकता है अब आप जरा ये जान लिजे खामनेई मिसाइलों से ही इसराइल पर हमला करने पर क्यों उतारू है इरान का जरा ये वीडियो देखिए इस वीडियो के बारे में इरान का दावा है कि ये सुरंग बंकर जमीन से 500 मीटर की गहराई में एक पहाडी के नीचे मौझूद है इस सुरंग बंकर में इरान के F-4 फैंटम जेट से लेकर क्रूज, बलिस्टिक और हाईपरसोनिक मिसाईलों को साफ देखा जा सकता है इस वीडियो में ये भी दिखाया गया है कि इरान की मिसाईलें जबरदस्त हमला करने जा रही हैं इरान की ये मिसाईलें हर तरफ से लाँच हो रही है Center for Static and International Studies यानी CSIS में मिसाईल Threat Project की 2021 की रिपोर्ट के मताविक इरान के पास हजारों बलिस्टिक और क्रूज मिसाईलें हैं जिनकी रेंज अलग अलग है इसी साल अप्रैल 2024 में इसराइल पर किये गए इरान के पहले हमले के बाद इरानी नियूज आउटलिट ISNA और दे इरान प्रेमियर के जरिये इरान की मिसाईल श्रम्ता के बारे में जानकारी दी थी जिसमें इरान के ऐसी नौ मिसाईलों को दिखाया गया था जो इसराइल को पूरी तरह से तबाह कर सकती हैं और इरान ने ऐसा करके भी दिखा दिया है हम आपको बता दियें कि अमेरिकी वायू सेने के जरनल कैनेथ मेकेंजी ने 2023 में कॉमरिस को बताया था कि इरान के पास 3000 से ज़्यादा बलिस्टिक मिसाईले हैं ये रिपोर्ट 2,5 साल पहले की है अब तो और भी ज़्यादा बलिस्टिक मिसाईले इरान के पास हो सकती है कुछ रिपोर्ट में तो यहां तक दावा किया गया है कि एरान के पास दो लाग से ज़ादा मिसाइले हैं जो इसराइल को आसानी से तवा कर सकती हैं इरान की सबसे नए मिसाइलों में मीडियम रिंज की बलिस्टिक मिसाइल खुरम शहर ने इसराइल के होश उड़ा दिये हैं इरान के खुरम शहर के नाम पर बनी खुरम शहर मिसाइल के रिंज दो हजार किलो मिटर है खुरम शहर मिसाइल की स्पीड 9,870 km प्रती घंटे से 19,756 km प्रती घंटे के बीच है जो इसराइल पर बहुत भारी सावित हो सकती है वहीं शहाब थ्री मिसाइल की रेंच 3,00 किलो मिटर है जो 8,640 किलो मिटर की रफतार से हमला करती है जबके शाहब चार की रेंज 2,000 किलोमीटर जो धुनी से 3 गुना रफ़तार से हमला करती है इमाद की रेंज 1,700 किलोमीटर है इसकी स्पीड का खुलासा नहीं किया गया है जबकि एरान के हाईपोसोनिक मीसाइल फ्ता, मीसाइल की अधिक्तम स्पीड 16,000 किलो मीटर परती घंटे होती है ये मीसाइल हाईपोसोनिक गती से उडान भरती है फ्ता, मीसाइल 7,000 की चाल से 5 गुना तेज रफतार से उडान भरती है इसके अलावा इरान की इमाद और गदर मिसाइल ने इसराइल पर पहले चरण का हमला करके इसराइल को चौका दिया था वही इरान के खाइबर शेकर ने इसराइल के तीन सेन अड़ो को एक अक्टूबर के दिन जबरदस्ट नुकसान पहुँचाया था वही इरान के हज कासिम मिसाइल भी इसराइल के ताबूत में आखरी किल ठोक सकती है हज कासिम की रेंज 1400 किलो मिटर है इरान के मिसाइल हमले के भीसर खत्रे को देखते हुए अमेरिका और इसराइल ने युद धस्तर पर रणनीती तयार की है सूतरों के मुताबिक अमेरिका और इसराइल में एक सीक्रेट डील हुई है जिसके तहट इसराइल फ्रंट पर रहकर इरान के अंदर हमले करेगा और अमेरिका इरान के अंदर ग्रिह युद्ध की आग भड़काएगा अमेरिका और इसराइल ने मिलकर इरान के खिलाफ इस टू फ्रंट वार की तैयारी पूरी कर ली है 10 अक्टूबर को देर रात इसराइली सेक्योरेटी कैबिनेट की बैचक हुई इस सेक्यूरिटी कैबिनेट की बैठक में इरान पर हमलों के मुद्दों पर वोटिंग हुई पूरी कैबिनेट ने इरान पर हमले का समर्थन किया है इस बैठक को इरान पर हमलों से पहले अंतिम बैठक कहा जा रहा है संकेत साफ है कि इसराइल के प्लैन में अब कोई बदलाव नहीं होने वाला है इसराइल के रक्षा मंतरी योग गैलन्ट ने सबसे विनाशक संकेत दिये हैं गैलन्ट ने कहा है कि स्वर्गे के दौर खुल चुके हैं सही समया चुका है इस बयान का मतलब माना जा रहाई कि इसराइल इरान के परमारो संयंतरों उर्गे करने वाला है इसराइल ने ऐलान कर दिया है कि प्रॉक्सी एरान के हाथ पह रहें अब इन्हें काटने के बज़ए इनका सेर कुछलने का वक्त आ चुका है इसराइल के लिए सबसे बड़ा खत्रा है एरान क्योंकि एरान की वजह से ही इसराइल को साथ फरंट पर जंग लड़नी पड़ रही है इसराइल को लिबनान, गाजा पर्टी, एराक, वेस्ट बेंक, सीरिया, यमन और एरान से जंग लड़नी पड़ रही है इन सब का शक्ति किंद्र तहरान है और अगर तहरान को खत्म कर दिया गया तो इसराईल के इन दिश्मनों की ताकत अपने आप खत्म हो जाएगी अब देखना होगा इरान इसराईल पर पहले बड़ा हमला करता है या फिर इसराईल इरान का वही हाल करेगा जो घाजा और लेबनान का इस वक्त हो रहा है इसराईल ने लेबनान के बारज़ा में बहुत बड़ा हमला किया इडियाफ की एर स्ट्रैक में कई बहु मन्ज़ाय मारते जमी दोस हो गई तो बहुत दक्षणी लेबनान के नाकौरा में भीषण लड़ाई चारी है दक्षणी लेबनान में तनात सायुक्त रास्ट की शांती सेना के हेड़क्वाडर पर भी हमला हुआ और यहां तनात एक जवान को भी कोली लगी वार जोन की तरह ही डरावना अपडेट इरान से आया है जहां इरान इस्वराईल ने एक नई तरह का हमला शुरू कर दिया है एक अक्तूबर को इरान ने जहां टार्गेट सेट किये थे वहीं पर 200 मिसाइले की रिंग, फटी और इस्वराईल धुआ धुआ हो गया लेकिन अब खामनेई के ओरडर पर मिसाइलें जिस लोकेशन पर हमला करेंगी इसकी कोई गैरंटी नहीं है क्योंकि बटन दबने के बाद इनी मिसाइलों को इसराईल कंट्रोल में लेकर टार्गेट सेट कर सकता है ये तो बिलकुल ताज्जुब की बात है लेकिन याद करिए कि कैसे वेरूत में हिजबुल्दा लड़ाकों के पेजर फटने लगे थे कैसे उनके वाके टॉकी बंबन गए थे इसराईल इरान को भी उसी तरह दहला सकता है इसकी रिहलसल हो गई है इसराईल हमास और हिजबुल्दा के बाद तीसरे नमबर पर तहरान का दहलाना तै है इसराईल से दुश्मनी कितनी भारी पड़ती है यह गाजा के इन तस्वीरों से समझी है यहाँ पर एर स्ट्राइक हुई है यह आप देख सकते हैं अभी लोग जो जखमी होए हैं उनको निकाला जा रहा है एक रिस्क्यू उपरेशन चलाया जा रहा है लगातार इसराईल की तरफ से हमले किये जाना है तो फिलाल यह जो आप इरिद गित देख रहे हैं यह रिलीफ इंड रिस्क्यू उपरेशन की टीमें हैं जो यहाँ पर अभी पहुंची है अभी यह क्या पना मुश्किल है कि अंदर क्या हुआ है लेकिन यहाँ से यह है ग्राउंड जीरो की रिपोर्ट शुकरवार रात से उठा जबालिया में बारूदी जलजला अब जाकर शान्त हुआ लेकिन इसकी चपेट में आकर 22 लोग बेमौत मारे गए नब्बे की जिंदगी दाउंपर लगी है इसराइल इसी तरह वेस्ट बैंक में हमास को बेहरहमी से फीट रहा है लेकिन राफ़ा में कासिम ब्रिगेट जोरदार पलटवार करने लगी है कासिम ब्रिगेट ने इसराइल के दो टैंक और बुल्डोजर के चीथलो उड़ा दिये है अलजनेना इलाके में यासीन 105 अंटी आर्मर विस्पोटक गोले का इस्तमाल करके इसराइली सेना के दो मरकावा टैंक और एक D9 बुल्डोजर को बर्बाद किया गया है अलगि हमास और हिजबुल्ला दोनों को तेहरान से आई अलर्ट ने सन कर दिया है एरान में 11 अक्तुबर को कुछ ऐसा हुआ जिससे एरान के मिसाईल लॉंच तो होगी लेकिन भटेगी वहाँ जहां नेतन याहू चाहेंगे इस बुल्ला के रॉकेट उड़ेंगे लेकिन भटेंगे वहाँ जहां इसराइल के आर्मी तै करेगी हमास और हूती के हत्यारों का यही हाल होने वाला है इसराइल के दुश्मन अब अपने ही हत्यारों से जलेंगे नेतर्याहू ने साइबर युद्ध शुरू कर दिया है इसराइल हाइटेक लड़ाई से सभी दुश्मनों का सफाया करने जा रहा है पहले घजा, फिर बेरूद, और अब तहरान का नंबर इसराइल के टार्गेट सेट है, टाइमिंग फिक्स है, तबाही का लेवल भी लॉक है एक-एकर दुश्मनों का सफाया, शेहरों की बरबादी, दुश्मन ग्रुप की पूरी लीडर्शिप का खादमा नेतरियाहू ने हमास और हिजगुला को जिस तरह कुचला है, उससे भी खौपनाक अंजाम इरान को भुगतना पड़ सकता है इसका ट्रेलर 11 अक्तूबर को इसराइल ने दिखा दिया है, शनिवार को इरान की वर्ल लाइफ लाइफ लाइन हैक कर दी गई थी इसराइल ने ऐसा कुच किया, जिससे तहरान में कोहराम मच गया आधी रात को इसराइल वार रूम ने ये मैसिच सोशल मीडिया पर पोस्ट कर, तहरान को थ्रेट से अलर्ट भी कर दिया है इरान में साइबर अटैक हुआ इस अटैक के माइने क्या है क्या इरान में सब कुछ इसराइल कंट्रोल कर सकता है डीटेल डरावनी है इसराइल के दुश्मनों के लिए भैयानत जानेंगे नेतन याहू का मोस्ट पौफुल वार प्लैन दोसों मिसाइल हमलों के बाद का पूरा ब्लूप्रेंट मगर वार जोन का ये विद्वनसक द्रिश्चे देखने चलिए हाइफा, गैलीली और लेबनान वाडर पर इसराइल की जमीन जल रही है देख सकते हैं तस्वीरों में की ये जो घर है वो पूरी तरह से उजड़ गया है और कुछ ऐसे मिसाइल और रॉकेट प्रोजेक्टाइल होते हैं जो बासिंदे जो यहां के हैं इसराइली उनके घरों तक पहुंच जाते हैं अब आप देखिए तस्वीर कि जो यहां पर मिसाइल गरी उसकी वज़े से यह जो सोलर सिस्टम है पानी गरम करनी के लिए बैसिकली यह सोलर सिस्टम है वो पूरी उसके कांच जो है तूट गए हैं बिखर गए हैं देखिए कांच की टुकड़े आपको दिखाई दे रहे हैं यह सोलर सिस्टम पूरी तरसे नस्ट हो गया है हिजबुल्ला ने हाइपा को बेहसाब रॉकेट से चलनी कर दिया है रॉकेट स्ट्राइक देर रात में शुरू हुई और भोर तक इसराईल को धुल्साती रही जब हाइपा में रॉकेट फट रहे थे तब बेरूत में भी बारूदी धमाके से धर्ती धर्रा रही थी बिरूद के आजमान में काला धुआ बारा अक्तूबर की सुबा तक उखता रहा इसराइल ने अन्दादू हमले के साथ लिबनान में हिजबुल्ला को 22 शेरों में डेथ वारेंट का इस्तिहार चापा है यह जो आप इरिद गरिद देख रहे हैं यह हर तरफ से तबाही है मैं दूसरे साइड से आपको दिखाने के कोश्च करूँगा यह आप देख सकते हैं यहां की गाडियां किस तरीके से बरबाद हुई है क्योंकि यहां पर लगातार इसराइल की तरफ से सिट्राइक्स की जा रही है और यहां पर इसराइल को लगा था कि हजबुला के कमांडर इस एरिया में है और जहां पर भी उनको कोई इन्फरमिशन मिलती है वो उन ही इलाकों को बरबाद कर देते हैं यह आप देख सकते हैं कि यह बिलकुल बड़े पैमाने पर यहां तबाही हुई है जहां पर भी आप नजर दोड़ाएंगे वहां पर तबाही दिख रही है तबाही के मनजर News 18 नेटवर्क पर आप देख सकते हैं इसराइल ने लिबनान के एता अलशाप, रामिया और हनीन जैसे बाईस इलाके हिस्बुल्ला लड़ाकों को खाली करने के आदेश दिये हैं आईडियफ ने बाईस इलाके खाली कर अलवली सागर की तरफ भाग जाने का फरमान सुनाया है दक्षणी लिबनान में इसराइल ने तूफानी हमले शुरू कर दिये हैं इसराइल ने लिबनान के माईसरा केसरवेन पर भीशन हमले किये हैं दक्षणी लिबनान के बारजा में भी आईडियफ ने जंगी जेट से बेहसाब बंबरसा हैं उदर बेरूत में भी इसराइल बारूत की मात्रा कम नहीं पढ़ने दे रहा है इस बीट बेरूत में मारे गए हजबुल्ला के टॉप कमांडर्स और इरान के कमांडर के शवों की शिनाख भी हो गई है इरान की इसलामिक रेवुलूशन गार्ड्स कॉप्स के टॉप कमांडर अबास निल फुरुशान की डेट बॉडी भी मिल गई है IRGC कमांडर अबास की मौत नसर अल्ला पर हुए हमले में हुई थी कितनी तभाई हुई है यहाँ पर मैं यहाँ से दिखाने की कोशिश करूँगा आपको क्याँ पर क्रुक्त की वज़ा से आप देख सकते हैं बिलडिंग्स में यहाँ पर क्या तभाई हुई है सब कुछ बिख्रा पडा है और कई लोगों की मौत हुई है इस हमले में और लगातार इस्राइल की तरफ से रोकेट्स दागे जा रहे हैं और हिजबुल्ला की तरफ से भी अटाक किये जा रहे हैं बेरूत में भीशन ममबारी हो रही है और इस बीच एक बार फिर से इरान ने लिबनान के समर्थन की बात की है इरान के संसत के अध्यक्ष मुहमद बागेर बेरूत में हैं और इस्राइली हवाई हमलों से बचे खंड़हरों का दौरा कर रहे हैं बेरूत की बरबादी की तस्वीरें इरान के संसत के अध्यक्ष मुहमद बागेर गालिबफ ने भी महसूस की इरान दोरे पर पहुंचे गालिबफ ने बेरूत में उस जगा का दोरा किया जहां नसरल्ला मारा गया बारूदी खंडर के धेर को देख इरान के पूर सैन्ने कमांडर गालिबफ का खून खौल गया गालिबफ ने नसरल्ला की मौत की जगा से एालान किया है कि सुप्रीम लीडर खामनेई ने इसेराइल की तबाही तक हजबुला का यूद्मे साथ देने का ऐलान किया है अपने बाशन के बाईफ ने लिबनान के कारेवाख्रदान मंतरी नजीब मिकाती से मुछात की है इस बैठक के बाद हिजबुल्ला के मीडिया आफिसर हज मुहम्मद अफीफ ने नितनियाहू को डारेक्ट थमकी दी है इस बुल्ला और इरान की धमकिया एक तरफ है और दूसरी तरफ है इसराइल का नेक्स्ट अक्शन इसराइल ने साइबर अटैक के थ्रिलर अक्शन से तेहरान की टेंशन बढ़ा दिये इसराइल का साइबर हमला शुरू हो चुका है जो की हर गुजरते दिन बड़ा और विस्पोटक होता जाएगा इरान के साइबर स्पेस के पूरुफ सचिप फिरोजबादी ने इरान इंटरनाशनल के हवाले से दावा किया है कि इरान पर बहुत बड़ा साइबर हमला हुआ है साइबर अटैक के दाएरे में इरान हकूमत का हर महकमा आया है यहां तक कि इरान के न्यूकलिर साइट को भी साइबर अटैक से निशाना बनाये गया है साइबर अटैक की जद में एरान के बंदरगा, ट्रांस-पोर्ट, इंदन सप्लाइ-सिस्टम तक आए है साइबर अठाक का असर तेहरान से लेकर एरान के सभी बड़े शेहरों में दिखाई देने लगा है साइबर अटैक के बाद इरान के सभी सीक्रेट उडा लिए गए है मतलब ये कि इरान के हतियारों का रिमोट कंट्रूल अब तेलवीब में है जिसे जब चाहे इसराइल दबाएगा और इरान को दहलाएगा हाइटेक लडाई में इसराइल की साइबर आरमी बेजोड मानी जाती है जो जब चाहेगी तेहरान को कबाल खाने में बदलने का दम रखती है तकनीक के दम से जीते जाते हैं इरान को भी ये पता है इसलिए साइबर अटैक के बाद इरान ने बड़े फैसले देने शुरू कर दिये हैं इरान के उड्यन मंत्राले ने मुबाइल के अलावा किसी भी इलेक्ट्रोनिक डिवाइस पर बैन लगा दिया है यानि प्लेन में पेजर और वाकी टॉकी जैसे इलेक्ट्रोनिक उपकरोनों पर पूरी तरह पाबंदी लगा दि गई है इसमुल्ला के पेजर और वाकी टॉकी को तेलवीब में बैट कर बम बना कर उड़ाने का नमूना इसराइल पहले ही दिखा चुपा है इसके बाद इरान के साइबर वर्ल्ड में सेंदमारी ने नेतन याहू की पावर को डबल कर दिया है इरान के सभी हत्यारों को हैकर इसराइल इरान से बदला लेना शुरू कर सकता है इस्राइल के हाथ अगर इरान की मिसायल सिस्टम की चाबी होगी तो अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि युद का नतीजा क्या होगा इस्राइल से मिले जटके के बाद अमेरिका ने भी इरान पर करारा प्रहार किया है अमेरिका ने इरान पेट्रोलियम कारुबार से जोड़े 6 संस्ताओं पर प्रतिबंद लगाया है अमेरिका ने इरान के 6 जहाजों को block property के रूप में पहचान भी की है इरान की 10 वित्ते संस्ताओं पर अमेरिका ने बैन लगाया है इनके 17 जहाज के कारोबार भी ठप कर दिये गए है इरान पर मैक्सिमम प्रेशर बना हुआ है इसराइल कभी भी एक अक्तूबर का बदला लेना शुरू कर सकता है अमेरिका इसी ताक में बैठा है कि इसराइल इरान को देहलाए और फिर सूपर पावर शिया आर्क पर अपना टोटल कंट्रोल जमा ले लेकिन इरान भी जुकने को तैयान नहीं इसराइल मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि इरान अपनी सेना लेबनान में उतार सकता है मुहम्मद बागेर गालिबफ की बेरूत विजिट को इसी वार प्लान का सिगनल बताया जा रहा है लेबनान में इरान के आने भर की देर है फिर आरपार का युद्ध शुरू होगा जिसमें सभी लिमिट क्रॉस होनी तैय है इसी के साथ स्पेशल रिपोर्ट में इतना ही नमस्कार